नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर अम्रिस्तर के रंजेत वेन्यों में युवकों के दो गुटों में हुई भिणंत कुछ युवकों को लिया हिरा सकते नाभा के रियास्तती किले की पार्किंग में चोरों ने एक कार को बनाया निशाना शीशे तोड़कर नकदी मोबाइल वज़ जरूरी समान लेकर हुए फरार अम्रिस्तर के गोल हटी चौंक में देरात कुछ युवकों ने पान की दुकान में की दोरफोर दुकान में पड़ी नकदी और दुकानदार की जिप से पैसे छीन हुए फरार अर अब हल चल विस्तार से अम्रिस्तर के रंची तवैनियों में युवकों के दो गुट आपस में बुरी तरह से भिड़ गए इस दुरान दोनों गुटों की और से लगबग 25 युवकों ने एक दूसरे पर हमला किया और एक दूसरे की पगणिया तक उतार डाली तो वहीं मौके पर मौझूद कई लोगों ने इस घटना करम की वीडियो बना कर इंटरनेट पर डाल दी उन्होंने बताया कि उनके पुलिस फोर्स के साथ घटना स्थल पर पहुंचने से पहले ही हमलावर फरार हो चुके थे जिसके बाद पुलिस ने मौके पर मौझूद लोगों से वीडियो ली और भिरने वाले युवकों की पहचान करवाई जिसके बाद पुलिस ने युवकों को हिरासत में ले लिया उन्होंने कहा कि ये जगड़ा किसी लड़की को लेकर हुआ था किसी एक युवक का वहाँ आईलेट्स सेंटर पर आने वली लड़की के साथ प्रेम प्रसंग था जबकि एक अन्य युवक को ये सब गवारा नहीं था दोनों युवकों में पहले कहा सुनी हुई और बाद में ये बात जड़ब तक पहुँच गई दोनों युवकों ने अपने अपने साथियों को बुलाकर वहाँ विवात करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते दोनों पक्ष आपस में भिड़ गए फिलहाल पुलिस ने मामला दर्च कर आगे की कारवाई शुरू कर दी है अमरी सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट पगान लागे पगान दर्च कर देखते हैं जिस तो बाद असी मुखवर खाजी इंफ्रमेशन दे रंजीत अवन थाना विखे सारे अनप्षापते नौजवाना दे घलाफ आई परशी थी ता रहा है एक सोट एक सोट ता लिन जाते दो सपचान में दी ता हैं तो एक मकदमा रिस्ट गीता हैं दूर सनमूव मोकी देए कुछ सेटी टीवी फोटेजिस ते कुछ मोकी दो वीडियो भी मिली आने जिनन पंजाब में दिन प्रति दिन चोरी की वारदातों में इजाफा होता जा रहा है आए दिन चोर घरों दुकानों को निशाना बना रहे हैं और अब तो कारों में पड़ा सामान भी सुरक्षित नहीं है ऐसी एक घटना घटी देर शाम नाभा के रियासती किले की पारकिंग में जहां पारकिंग में खड़ी कार को मोटर साइकल सवार चोरों ने अपना निशाना बनाते हुए कार का शीशा तोड़कर 15,000 रुपए की नकदी मोबाइल फोन और परस में बड़ा जरूरी सामान लेकर फरार हो गए वह यह सारी घटना वहां लगे CCTV कैमरों में कैद हो गई है तो वहीं कार माली के और से घटना की सूचना नाभा को उतवाली पुलिस को दी गई है फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है नाभा से हलचल के लिए राहुल खुराना की तोड़के गड़ी देवेचे काफी खोला फलाई करी गई है परस्क शी का होर काई लिपत्र सारे से तके नीचे ते देवेचे हैगा सी का पंद्रा का है यार ने नियरबोट थे हैं सी का लिड़ाउ ले गया ते एक मोबाइल फोन सी वेच्च हो भी नी मिले आ ते यह देखो पंद्रा मिंट देवेच्च वेच्ची छे वजे मैं गड़ी लाई है सबक शे देन इरबोट भी हो गया है कमा ते बहुत माड़ी कटना हुई है यह सिदा प्रशाशन तो और मंग कर देए था कोई हल करना चाहिए था कोई होर बड़ी कारवाई नहीं हुई अम्रिसर के गोल हटी चोंक पर देरात एक पान की दुकान पर कुछ लोगोंने तोड़ फोड शुरू कर दी जिसके बाद साथ लगती दूसरी दुकान पर भी तोड़ फोड कर दी और पान की दुकान पर पड़े रुपए लूट लिये इतना ही नहीं दुकानदार की जेब से भी रुपए लूट कर वे फरार हो गए और दुकान का सामान भी लूट लिया इसलिए पीडित दुकानदार ने पुलिस से आरोपियों पर सक्त कारवाई करने की मांग की है तो वही घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और मामला दर्चकर आगे की जान शुरू कर दी है अमरे सर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट पिछे से 20-25 बंदे आए आते दुखान तोड़ना शुकर दे जो माल था माल को लूटके लेगे गले से पैसा निकाल लेगे यहां तक कि मेरी जेब से भी चाना था जेब में तलाशी लिए कुछ ने मिला बाकी चाबी वह भी लेगे चलेगे कितने लोग थे कम 15-20 जने क्या बोलें कुछ नहीं बोलके कि बंद कर दो यह कर दो कि नहीं सब समान लूटके लेगे बासे मार मुर के कुमार पीट काई करके समान लूटा शीशे सब तोड़ दिया लिए लिए किछे भी होगे 20-25 यहार का साथ आठ यार पर गल्लेम धवर उठाके लेगे हैं शीशे के सब लेगे कुछ फेक दिया तोड़ दिया आते कुछ बोलते तो बाद भी बनती ना कोई धंकी नहीं दी ना आते शीशे कर पांस दुगान तोड़नी शुरू कर दोड़ करना पोला पांशॉप यह और दूसर अधे कोश खुलर बाज आए जना ने आके जड़ा खुलर बारी किती है दिकान ना दे बंतोड ती ती है वो वेरिफाइग कर रहे हैं आप यह विरिफाइगे ब्यान लेके में ना नूगार निगे जो बी वेरिफाइग कर आंगे और जो कसूर बार होंगे ना नो गड़ किता है एका टूरिस्टा पूरा जड़ा लाइंड आटर ता पूरा कंट्रोल को यह जी चीज नहीं है और अजी एह होजा कोई भी जड़ा नुक्स हमन दी सूर्थ नहीं पैदा होन देंगे किसे भी हालत देवेच किसे नो जड़ा रजाइत नहीं देती जाओ कि कोई होज सुनाम विधान सभा शुत्र के सभी अठने सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूलों को भविश्य की रोबोटिक लैब से लैस किया चाईका शहीद उधम सिंग राच के वरिष्ट माध्यमिक विध्याले सुनाम में स्थापित पहली रोबोटिक लैब का उधगाटन करने आये कैबिनेट मंत्री आमन अरोडा ने शेश 17 वरिष्ट माध्यमिक विध्यालेों में प्रयोग शालाप करनों को वित्रन भी किया इसके इलावा सुनाम के शहीद उधम सिंग स्कूल फॉर गल्स और बॉइज और शहीद भाई मतिदा सीनियर सेकेंडरी स्कूल लोंगो वाला में जर्मन फर्म मायराकल दस की मदद से तीन एकसार रियालेटी लैब भी स्तापित की जारी है उन्होंने बताया कि ये फ्यूचरिस्टिक लैब और एकसार रियालेटी लैब्स विद्यार्थियों को रोबोटिक्स, इंटरनेट औफ थीम्स, आर्टिफिशल, इंटेलिजन्स, 3D, प्रिंटिंग, इलेक्ट्रोनिक्स की मूल बातें आदी जैसे नवीनतम प्रिद्योग उन्होंने कहा कि ये परियोजना मज़ेदार सीखने के माध्यम से चात्रों के ग्यानकोशल को बढ़ाने के लिए अभिनव तरीकों की सुविधा प्रदान करेगी। पंचाब सरकार राच्यों में शिक्षा के शेत्र में क्रांती लाने के लिए वचन बद है। संग्रूर से हल्चल के लिए जस्वीर मान की रिपूर। को एह जी कंपनी खड़ी करते हैं जिते दुनिया तो आके लोक नौकरिया करना जिनने जिन्निया टॉप एंड कंपनी दे दुनिया देख लो गूगल देख लो तुसी टेसला देख लो उनना देविच्छ टेक्नोलोजी देविच्छ आज वी तकरीबन ती-पैंती जाँ किसे करते हैं कि क्योंके सरकारान दी नालेकज की रही है सो इस करके मैं मन और चाल दा मांसा भी हमाख उमेंश डाङर कर देने के जोब सी कर नी जोब डिवर यानि नौकरी लैन चला के लिए नौकरी देन आढ़ा बच्चे ने जड़े आशी ओ तियार करने करने निस मैं समझे था कैलिबर बच्चे और टीचर्स दे विच बदू है अज दे बच्चियां दी नीड है क्योंकि साथ बच्चियां नू टेक्नोलोजी देना रूबरू कराना उनना नू समेते हानी बनाना बहुत ज़रूरी है ते सरकारवल नो यह जड़ा उपरालाय किता गया गा बहुत शिलागा जोग है ताकि साथ बच्चे भी आज रोबोटिक्स टेकनोलोजी देखन क्योंकि जदो असी पढ़ते सिसानू लगदा सी कि थोड़ा कंप्यूटर बारे नहीं पढ़ सके पर साथ बच्चे ने उननाने दो दीना देविच्ची जदो ट्रेनिंग प्रोग सगरूर से दिल्ली जंतर मंतर पर जा रहे किसानों को हर्याना की सीमा खनोरी में रोक दिया गया गया गौरतलब रहे कि भारतिय किसान यूनियन एकता आजात की और से दिल्ली में किसानों और महिला पहलवानों के हक में बड़ी महापंचायत में भाग लेने के जंतर मंतर तो वहीं पंजाब हर्याना सीमा पर हर्याना पुलिस ने पहरा लगाया हुआ है और उन्हें वहीं पर रोक दिया गया और आगे नहीं जाने दिया गया। और जोवन पृत सिंग ने अपने तीन चार साथियों सहित वहां आकर उन्हें पर हमला कर दिया और उनके साथ काफी मारपिट भी की। इसलिए उन्होंने पुलिस सदिकारीं से मांग की है कि उन्हें इनसाफ दिलाया जाए। इस मौक्य पर पुलिस सदिकारी लव पृत कर दोड़ा जाए। इस निए जमीन देवेचे टाली हैं तरह द्रक्त दे तरह दे लिए इक पार्टिया कि अगे वेई ते जिदों कटाई करने वाला है उस्तु इनादी वैस बाजी होई है उस्तु इनादी चगड़ा जी दोड़ा जाए। ते फिलाले नादी याज़ी जिला संगरूर के भवानी गड़ की जसमीत कौर ने दस्वी कक्षा के आई नतीजों में 99.8 प्रतिशा तंक हासिल किये हैं और वेपूरे पंजाब में चौथे स्तान पर आ चुकी है वजेला संगरूर में पहले स्तान पर रही है जिसके चलते उसके पारिवारिक सदस्यों से बहुत खुश है इसके साथ ही पूरे शहर में भी खुशी का महौल है वहीं मीडिया कर्मी भी जसमीत के घर पहुंचे और उसके पारिवारिक सदस्यों के साथ बात चित की उन्हों उने बताया कि वे लगन के साथ हर रोज थोड़ी थोड़ी पढ़ाई करती थी जिसके बाद अब यह नतीज़ा आया है जस्मीत का सपना है कि वे बड़ी होकर डॉक्टर बनना चाहती है इस लक्षे के लिए वे अपनी मिहनत को और बढ़ाएगी और कड़ी मिहनत से अपने स संगरूर पूरा करेगी ताकि डॉक्टर बनकर वे समाज की सेवा कर सके और समाज का भला हो वराज्य का भी विकास हो संगरूर से हल्च्छल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट कि थोड़े बच्चे देंने बदियां करने की क्याना चाहिए बहुत ज्यादा खुशी दी काल है बच्चे दी मेंत है जो उस दाफ उसनों फाल मिले है ता मैं चानिया कि अग्ये भी बच्चा है अद्दा ही मेंत करदा रवे और नाम रोशन करे इदा सपना जो डॉक्टर बच्चे दा सपना जुरूर पुरा होवे बदिया डॉक्टर बने अपना नाम रोशन करें ना साड़ा नाम भी रोशन करें लगता निकितना कि बच्चा जिमें आज बदी अंकल है ता मुन वाले पंजाबदा पविख जरूर है इननों थोड़ा था थोड़ा फाइनेंश जरूरत है अगर फाइनेंशल हेल्प सरकारवल नों मिल दी है बच्चे नों ताहे पंजाब दा की इंडिया दा नाम विरोशन कर सकते हैं यह तिन्नों यी सिस्टर जिद्दा दिया अजी तोड़ा नाम मेरा नाम जस्मीत कार है जी ते किनने आंक आइने तोड़ा मेरे 99.08 90% आइने ते यह जले जीदिया रों न Zig आइंने पराया ने जी खूशी तफरी ती जिले जी आँने तोड़ा मेरे जे अजी पराया है तोड़ा ज़ीन आइने खूशません प игр किन्येग द्रा ciao मेरे है को सोचिख सिक डिये किन्हा जले गे जोद्झर्ग कम मेरे देका मीज्क आज की दोड भरी जिंदगी में हर इंसान बड़ी बड़ी बिमारियों से जूज रहा है। जिसमें सेकड़ों के गिंती में लोगों ने अपनी बिमारियों के प्रती जानकरी और घरेलू नुस्कों के बारे में भी जानकरी हासल की। वहीं परियावरन को प्रफुलित करने के लिए भी 500 के करीब और शदी युक्त पोधी भी वित्रित किये गए। बरनाला से हल्चल के लिए विनोज शर्मा की रिपोर्ट। अपने ब्रासी बूटे नेगे विल्कुल अपने ब्रासी बूटे नेगे विल्कुल असी फ्री जड़े लोकानू बंढ रहे हैंगे तो लोग कानू दस रहेंगे विना दे परातन जड़े बूटे थे विल्कुल खत्म होगी नेगे देसी किकर होगी देसी बेरी होगी फलाही नम्म्म अजकले द्रक्त सारे अपने खत्म होंदे जा रहेंगे तो शादा मक्सदे ही अभी बास्तों बादे बचन खत्वाश्चान और लाए जाना असी पूरे पजावदे भी चरांग लाप फांडेशना सारी जांसा गी ओदे बलो पूरे पंजावदे वेचे बिल्कुल फ्री जड़े नान के जंगल नान को घथिया लगवाउनिया नान के जंगल नान को वगीचिया लगवाउनिया होना उसाधे ना संपर्क कर सागए नेगे साधे अपना फेस्वुक सोचल मीडिया ते चैनल पेजनेगे राउंग लाफ फाउंडेशन उससे सार्च करके साधे ना जोड़ सागए असी खाने देविच हलके फुलके बलाव क करके लोका नो ना ठीक हो ना लिया बिमारी तो मुप्ती दिला रहे हैं एक प्रोग्राम साधा तेन साल दो चाहते हैं सोचल मीडिया ते काफी फेमस है लखा पंजाबी है नो आलो और वर्ट्श फॉलो कर रही है एस ही होनो सोचल मीडिया तो बार निकल के जमीनी पदर थ जांदा साथा जड़ा तीचे हैं उन्हों पूरा करन दी कोशिश करते हैं उस सिर्फले चैसी होन बरना रहे हैं इसको पहला ही लग लगा चुक्के हैं लग लग शेरां देविच पिंडा देविच एह हुने दसवां केमप है अगला केमप साथा महारी होगा असी लोकारों सरफ यह दस्ते हैं भी तुसी खाना बना लग गया मोटी रोटी बनानी हैं पतली नहीं बना रहे हैं तो नीदे के ओलोना है केड़े टाइम जिस तरह हैं कि तुछी ट्वाइलेट जान तो बाद हाफ है नार तक कुछ नहीं खाना पी लोटी खान तो बाद दो कंटे चा न कर बेठे अपने आवदा काम कर देवे नशा चाट रहे हैं विधानसभा श्यत्र खडूर साहिब के नजदीकी गाउं पंडोरी गुला में महौल उस समय तनापून हो गया जब एक विद्वा किसान महिला के खेतों में उसके ही रिष्टेदार घुस गए और खेतों के ऊप बता स्थानी थाना सदर की पुलिस को चला तो मौके पर एसेचो पुलिस पार्टी सहित पहुंच गए महिला ने बताया कि वे विद्वा है उसकी सास ससुर कोई भी नहीं है उसके दो बच्चे हैं लेकिन जो उसके रिष्टेदार हैं वे उसकी जमीन के उपर कबजा करना चाते हैं उसने कहा कि जो उनका हक बनता है वे दूसरी तरफ उन्हें जमीन देने के लिए तयार है लेकिन वे जब भी आते हैं साथ में गुंडे लेकर आते हैं और यहां पर कबजा करने की कोशिश करते हैं उसने बताया कि उसकी जान को खत्रा है इसलिए उसने पुलिस प पर कबजा करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि किसी को भी कनून हाथ में नहीं लेने दिया जाएगा। जो भी बात होगी थाने में आकर हल की जाएगी। भीकी विंट से हलचल के लिए बुपेंदर सिंग की रिपोर्ट। जाएगी। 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 जिसमें महिलाओं ने सिर्फ पर कलश रख कर इलाके की परिकर्मा की। जिसके पश्चात संत समाज ने विदिवत पूचा अर्चना कर भागवत कता की शुरुवात की। इस अफसर पर प्रसिद समाज सेवक एवं आप नेता अजोई पीवल ने मुख्यतिती के तौर पर शामिल होकर माथा टेक आशिरवात प्राप्त किया। इस मौके पर कैप्टन बलबीर, राजेश कुमार, शिवप्रसाद, रमेश संदल, प्रमोत कुमार, राज कुमार, चोहान, मदनलाल, पृत्वी, चंचल देवी, रमेश कुमारी, मीनु बगगा, बविता शर्मा, श्रीला देवी, पुष्पा संदल, सुदेश चोहान और अंजू सहीत संख्य भक्तिचन मौचूद रही, जारंधर कैंट से हलचल के लिए कैमरामन जतिन राजपूत की। इस मौके पर आरे समाज के प्रसेद भजन गायक सोनु भारती ने मधर भचनों का गुनगान कर उपस्तित संगत को मंत्रमुग्द कर दिया। अर्चना मिश्रा प्रामिला महता अंजू देवी कुबेर नल्नी सहित असंख्य भक्तिचन मौचूद रही, जालंदर से हलचल के लिए कैमरामन सुदेश भगत की रिपोर्ट। सुर्य पूर्व से उपता है, ये सत्य है, लेकिन जो जानता है, देखता है, जिसने देखा है कि सूर्य पूर्व से पुगा है, ये उसके लिए रिद्ध हो गया है। परमात्मा जो भी कहते हैं, लेकिन ये केवल हमारे लिए हो सकता है, के बल सत्य ही हो। महार्शी बैर्ण सरस्वती जी के लिए ये केवल सत्य नहीं है, रिद भी है, रिद इस लिए है कि उल्हों ने आत्मा का, परमात्मा का साथा काई किया हुआ है। आत्मा के बारे में परमात्मा के बारे में धर्म के बारे में धर्म क्या है। ऐसी बहुत सी चीजे हम पढ़ते हैं और वो सत्य भी है। सब्सक्राइब करना है अचारे की कहों कर तो कहीं हो ती हम उत्याना देखा हमारा भी एक ऐसा शड़ी की लिहाद बहुत जादा तो मैं खास कर भी आज ये मुखे जिनमान दो जो हमारे माता है जी कोरो माता है जटी हो है जी कहसा परिवार जो आड़ी समाल की शी दर के दिवाना परिवार जी माता आवर्गता जोनेरा जी और माता श्री विदावीच जी इनके सपुत्तर सुइंग जी जो साथ जाए है जी आड़ी समाइक ने स्वर्पित जी परिवार अचाया जी जी इनके काया जी आड़ी समय कजाना के परता है सरफ सांचा दरबार चरिटेबल ट्रस्ट की और से रमनीक अवेन्यू चालंदर में सत्संग समागम का योचन किया गया जिसमें दैनिक सवेरा के मुख्य संपादक शीतल विजय पूर्व विधाय केड़ी भंडारी आम आद्मी पाटी के नेता हंसराज राना ने मुख्य महमान के रूप में शामिल होकर माथा टेक हाशिरवाद प्राप्त किया इस दोरान मालिक साहिब जोत ने अपने सत्संग के माध्यम से उपस्तित संगत को गुरू चर्णू से जोड़ा इस मौके पर संख्य भक्त जन मौजूद रही जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामें सुदेश भागत की रिपोर्ट संतों से सदा मेरा साथ रहे संतों से सदा मेरा साथ रहे संतों से सदा मेरा साथ रहे मेरे सिर्फे प्रभु जी ते रहा रहे सिर्फे प्रभु जी ते रहा रहे संतों से सदा मेरा साथ रहे संतों से सदा मेरा साथ रहे संदों से संदावी मेरा साधी दे सब संद करो, सब संद करो, सब संद करो सब संद करो जै मलकदी जै मलकदी जै मलकदी और सुनाओ सरे ठीक हो मुसी वोशो अजी लंबा यह इंतजार करना पह गया पर बहुत अनाम दा रही है क्योंके अजना ससा कैसी शुरू करिये उस तो पहला सब तो पहला था है ऐसी जलंदर कमेटी नो जैना ने राल मिलके इस सारा इंतजाम कीता और इसी सारे सरसंद का नंग लैनवास देया जथे इकटे होए हैं सो एकमेटी दे सारे मेंबान नो जैना ने भी राल मिलके इंतजाम कीता अज़े इसी अपनी तर्फों आई होई सारी संगती तर्फों आजे साथसंद आँ बाथ बदाहिया दे मागे मुवार्क बाथ दे मागे उतने अगरे इंतजाम ना करते ता आजे मौतारी संद मेंड़ना और उतने नाल नाल इसी एक मिट्टी आज़े को और बदाहिय दे मागे कि अज इनने साथसंद आता इंतजाम कीता ही ज़े इसी अनंद ले रहे हैं उतने नाल नाल इनने एक और ऐसा कर्म कीता जिनस अज सनु बड़ी खुशी हो रही है अमीज़ों और वो कीड़ा है तुके हुणी तुसी देख रहे सी न के अज इस साथसंद नाल नाल तुसी शबदा भी अनंद लिया इसलिए इसी दिलों अज साथे विज संत्वबर निर्वलदास ही बैठे है अज साथी मुलाकात हो गई ना समझ लो के अननांत साथी हुशी कही कुना वदगी हो रही है अज साथी दिलों स्वागत करते है मैं तनु मना चारूप है मैं चलकि राइ तेरेश है ओपामन विच्च तरागी तेल मैं तनु मैं मैं इस मतनाया मैं इसकी जे तेरा है पिर इंज क्यों विदायाने बस कर दे को हल हूँ रुक गये गल सडी भूलियां दरुस गया तुरू ये सहरा शड़ा तुरू ये कनारबा की दुनिया ने बत ले अपासा तेसी ने बस दे धर्द हगार वे साया कर पैठी मैं प्यार मैं दिल नू रंग जा इश्क देनाल मैं मैंनू देरेते इतवार ए दुनिया थेंडी जान दी जाल तुरू बार देखी मैं चलके आई तेरेश है ओस पाण विच चरागी तेल अगर उस प्रमात्माने उस प्रभूने सानू जिंदगी दिती है जिंदगी सानू इसे मंजिल पान वास्ते मिली है इसलिए जिंदगी में कभी हार मत मानना क्योंकि तुम्हें बहुत आगे जाना है जो कहते हैं तुमसे नहीं होगा उनको भी तो करके दिखाना है सत्गुरु कबीर जी महाराज जी के प्रकाश परव को समर्पित अठर्मी प्रभात फेरी सत्गुरु कबीर मुख्यमंदिर भारकव नगर जारंदर से निकाली गई ये प्रभात फेरी इलाके की परिकर्मा करती हुए आपनेता मुहिंदर भगत के निवास थान पर जाकर संपन हुई जहां पर पारिवारिक सदस्यों में अश्वनी भगत, अतुल भगत, चंदन भगत, सुदेश भगत, ओम प्रकाश, बबल भगत, तरजिंदर, सुर्जीत सिंग, शोभा भगत, विनी धीर, कुलदीप, दीपू, कमल भगत ने पुश पवर्शा कर इस प्रभात फेरी का जोरान भक्तों ने सत्गुरु कबीर्चु की महमका गुनगान कर महौल को भक्ती में रूप प्रतान किया, इस अफसर पर संक्य भक्तिजन भी मौजूद रहे, जारंदर से हल्चल के लिए कैमरामेन दविंदर की रिपोर्ट आपने कुराँ जी दे दरेशन भालो जोरी जोरी जारे उसे आया है है आडो संक्यो कानो, आडो वन कर थाओ ए रंग मेरे सक बुलावाला है मेरा सद गुरू प्यारा सारे जब तो मेरा नहरा आज गुरां के सी सन चुखा लिये मेलाया साथ तुर्दारल मिल खुशी मना लेगे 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 और अब बन्त में हल्चल की कदिविदियों पर एक नजर फिर से अमरिस्तर के रंजीत वेन्यों में युवकों के दो गुटों में हुई भिणन्त कुछ युवकों को लिया हिरा सकते नाभा के रियास्ति किले की पार्किंग में चोरों ने एक कार को बनाया निशाना शीशे तोड़कर नकदी मोबाइल वज़ जरूरी समान लेकर हुए फरार अम्रिस्तर के गोल हटी चौंक में देरात कुछ युवकों ने पान की दुकान में की दोरफोर दुकान में पड़ी नकदी और दुकानदार की जिप से पैसे छीन हुए फरार इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती है और ताजा चौंकारी के लिए देखते रहे हल चल कि अबड़ी तक की बादेखते हैं आफिधियां समाप्त है